अस्सलाम वालेकुम। आज की इस क्लास में हम फ़ोर्थ क्लास में मौजूद उर्दू सब्जेक्ट के रिलेटेड डिस्कस करने जा रहे हैं। जैसा कि पिछली क्लास में हम फ़ोर्थ क्लास में मौजूद उर्दू सब्जेक्ट में वन टू एट चैप्टर्स डिस्कस करे थे, आज की इस क्लास में बकिया जो चैप्टर्स हैं उनको डिस्कस करने जा रहे हैं। अगर आप उस क्लास को नहीं सुने हों तो वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मैं उस क्लास की लिंक दे दूँगा, आप वहाँ से सुन लीजिए, बहुत मुफीद होगा। उसी तरह हम थर्ड क्लास में मौजूद उर्दू सब्जेक्ट के रिलेटेड भी एक क्लास बोल चुके हैं, आप उसको भी नहीं देखे हो तो देख लीजिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा। तो चलिए शुरू करते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हों तो सब्सक्राइब कीजिए और बाजू वाले बेल आइकन को दबाइए ताकि इसी तरह के नए और इंटरेस्टिंग एजुकेशनल वीडियोस देखने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसा कि पिछली क्लास में हम फ़ोर्थ क्लास में पहला चैप्टर चाँद और तारे लिख दिए थे गलती से, वो चाँद और तारे नहीं, चाँद और सूरज है, करेक्ट कर लीजिए। वहाँ पे चाँद और तारे लिख दिए थे, सिर्फ हेडिंग गलत था, बाकी का कंटेंट सब करेक्ट था। वो चाँद और तारे नहीं, चाँद और सूरज। चाँद और तारे सेवन्थ क्लास में मौजूद है, चाँद और तारे, चाँद और सूरज फ़ोर्थ क्लास में मौजूद है। इसको लिखने वाले शायर जगन्नाथ आज़ाद हैं और चाँद और तारे को लिखने वाले शायर जो अलामा इकबाल हैं। तो चलिए क्लास शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला सबक फूलों की ख्वाहिश। फूलों की ख्वाहिश जिसका मौजू वतन परस्ती है। सबक में कितने फूलों का जिक्र किया गया है? पांच फूलों का जिक्र किया गया है और वो कौन से हैं? जिसमें गुलाब, चमेली, मोगरा, गेंदा और चंपा, ये पांच फूलों का जिक्र सबक में किया गया है। उसी तरह सबक में लफ्ज़ ख्वाहिश कितनी मर्तबा इस्तेमाल किया गया है? सबक में लफ्ज़ ख्वाहिश नौ मर्तबा इस्तेमाल किया गया है। और सबक में अहम पॉइंट्स देखा जाए तो दरख्शां और सबा दोनों खालाज़ाद बहनें हैं, नोट कर लीजिए। उसी तरह और चंद पॉइंट्स हैं। गेंदा की ख्वाहिश, गेंदा की क्या ख्वाहिश है? उसकी ख्वाहिश यह है कि मुअज़्ज़िज़ मेहमान के गले में जो हार ज़ीनत बनने वाला हो उसमें उसको गोंदा जाए, ये जो गेंदा की ख्वाहिश है। उसी तरह चंपा की क्या ख्वाहिश है? कोई प्यारी सी बच्ची उसको तोड़कर अपने बालों में लगाया जाए, ये चंपा की ख्वाहिश है। उसी तरह मोगरे की ख्वाहिश क्या है? किसी दुल्हे या दुल्हन के सेहरे में उसको गोंदा जाए ताकि उसकी खुशबू उन्हें ज़िंदगी भर याद रहे।
ये मोगरे की ख्वाहिश है। उसी तरह गुलाब की ख्वाहिश क्या है? गुलाब कहता है कि मुझे इस रा, उस रास्ते में डाल दिया जाए जहाँ से वतन के हिफाजत के लिए जाने वाले फ़ौज गुज़रते हैं। मैं उन बहादुर सिपाहियों के क़दमों तले कुचला जाऊँ, रौंदा जाऊँ और उसी खाक में घुल मिल जाऊँ। ये गुलाब की ख्वाहिश है। तो अगला देखते हैं मुतरादिफ़ात। जैसा कि लफ्ज़ और इसकी मानी हम मानी है। खाक, खाक की मानी मिट्टी है। इस्तिक़बाल यानी मेहमान को लेने के लिए आगे बढ़ना। दिल मिल जाना यानी ख़याल एक होना। फ़ख्र यानी नाज। उसी तरह ख्वाहिश, ख्वाहिश की मानी आरज़ू है, तमन्ना भी कहा जाता और अरमा भी कहा जाता। उसी तरह ज़ीनत, ज़ीनत के मानी सजावट, रौनक। मुअज़्ज़िज़ के मानी इज़्ज़तदार। नोट कर लीजिए, मुतरादिफ़ात हैं ये सब। उसी तरह क़वायद के रिलेटेड देखा जाए तो मफ़ऊल, जिस पर फ़ाइल के फ़ेल का असर हो वो मफ़ऊल कहलाता है। जैसा कि चंद जुमले यहाँ पे हैं। नज़ीर ने सांप मारा, इस जुमले में नज़ीर फ़ाइल है, मारा फ़ेल है। नज़ीर जो काम कर रहा है उसका असर सांप पे हो रहा है। नज़ीर ने सांप को मारा, इसलिए सांप यहाँ मफ़ऊल है। इसी तरह कलीम आम खाया, कलीम फ़ाइल है और उसका फ़ेल खा रहा है, फ़ेल यानी खा रहा है, उसका फ़ेल का असर आम पे हो रहा है। कलीम आम खाया, खा रहा है, इसलिए आम यहाँ पे मफ़ऊल होगा। उसी तरह अहमद ने ख़त लिखा, यहाँ पे ख़त मफ़ऊल है। इसी तरह साजिद ने टीवी देखा, इसमें टीवी मफ़ऊल है। समझ समझ रहे ना बात? ओके। और अगला सबक देखा जाए तो मेहनत। मेहनत जिसका मौजू मेहनत ही है और इस सबक में अहम पॉइंट्स कोई नहीं, इसमें से आपको पूछा भी नहीं जाएगा एग्ज़ाम के लिए। तो चलिए अगला सबक देखते हैं। अगला सबक वक्त, जिसका मौजू वक्त की अहमियत, वक्त की अहमियत। इसी तरह ज़िद, ज़िद देखे लफ्ज़ और उसका ज़िद। दुख यानी सुख, आना जाना, हंसा रोना, मोहब्बत नफ़रत, खोना पाना, खुशी गम, ये सब मुतज़ाद अल्फाज हैं, लफ्ज़ और उसका ज़िद है यहाँ पे हैं। उसी तरह देखा जाए तो यहाँ पे गैर मुतल्लिक़ा लफ्ज़ पर दायरा बनाइए। प्यार, नफ़रत, मोहब्बत, इन तीनों अल्फाज में प्यार और मोहब्बत दोनों एक से ताल्लुक़ रखते हैं। उसी तरह नफ़रत जो अलग है, इस पर दायरा करना है।
एतबार, यकीन, इंतज़ार। इन तीनों लफ्ज़ों में एतबार और यकीन दोनों एक एक से ताल्लुक़ रखते हैं। एतबार और यकीन दोनों भी एक है, भरोसा के मानी है। इस जिसमें अलग जो है वो इंतज़ार। आदमी, इंसान, जानवर। आदमी और इंसान एक हल्के से ताल्लुक़ रखते हैं। उसी तरह जानवर जो अलग है, इस पर दायरा किया जाए, दायरा किया जाए। और इसी तरह दुख, सुख, गम। दुख यानी दर्द होता है, गम होता है, रंज होता है। उसी तरह गम गम भी दुख के मसावी है। यहाँ पे सुख अलग है, इस पर दायरा किया जाए। हयात, ज़िंदगी, मौत। हयात और ज़िंदगी दोनों एक हैं और मौत यहाँ पे अलग है। खूब, बुरा, अच्छा। खूब और अच्छा दोनों एक हैं, बुरा यहाँ पे अलग है, इस पर दायरा किया जाए। तो एग्ज़ाम में इसके रिलेटेड अगर पूछा जाए तो पूछा जाएगा, क्योंकि चार ऑप्शंस देकर उसमें से गैर मुताल्लिक़ा लफ्ज़ को अलग कीजिए पूछा जाएगा इस तरह, इसलिए इस पर भी मैं बोल रहा हूँ कि चलिए दूसरा देखते हैं। ज़मीर वो कलिमा है जो किसी इस्म के बजाय इस्तेमाल हो, ज़मीर कहलाता है। मसलन ये, वो, तुम, हम, आप, इस, में वगैरह। इस्म के बजाय इस्तेमाल होने वाला ज़मीर है। मिसाल फॉर एग्ज़ाम्पल देखा जाए तो सना किताब पढ़ रही है। यहाँ पे सना किताब पढ़ रही है बोला, जिसमें सना जो इस्म है इसके बजाय हम सना के बदले वो किताब पढ़ रही है या ये किताब पढ़ रही है, इस तरह इस्तेमाल किया जाते हैं, जिसको ज़मीर कहा जाता है। चलिए दूसरा देखते हैं। तफरीह, जो अगला सबक है तफरीह। तफरीह का मौजू है सैर व तफरीह। सबक में किन किन मुकामात का ज़िक्र किया गया है? सबक में माउंट आबू, कश्मीर, शिमला, दार्जिलिंग, मसूरी, ऊटी और नैनीताल, इन इन मुकामात का ज़िक्र किया गया है। उसी तरह नैनीताल को कब और किसने दरियाफ़्त किया? अठारह सौ इकतालीस में पी बीरन नामी ताजिर ने दरियाफ़्त किया था। तालाब के जनूबी हिस्से के पहाड़ का नाम अयार फाटा है। ये सबक में अहम पॉइंट्स हैं, इसलिए नोट कर लीजिए। तालाब के जनूबी हिस्से के पहाड़ का नाम अयार फाटा है। उसी तरह देखा जाए और चंद मज़ीद अहम पॉइंट्स हैं। तालाब के शुमाली हिस्से के पहाड़ का नाम चैना है। उसी तरह नैनीताल से ग्यारह और भीमताल से दो माइल दूरी में सात झीलें मौजूद हैं और नैनीताल को पहाड़ों की मलिका भी कहा जाता है।
तो और देखा जाए तो हम मानी अल्फाज, हम मानी अल्फाज यहाँ पे आ गए हैं, लफ्ज़ और उसकी मानी। ऐसे अल्फाज जो एक ही माने रखते हैं उनको हम मानी अल्फाज मुतरादिफ़ात कहते हैं। इंतखाब यानी चुनना, मौज़ू यानी मुनासिब, लुत्फ़ यानी मज़ा, ताईद यानी हिमायत, तर्ज यानी अंदाज़, शुमार करना यानी गिनना, ताल यानी झील, इकट्ठा, इकट्ठा के मानी जमा करना, जमा, मलिका यानी रानी। इसी तरह देखा जाए तो अगला सबक है बचत। बचत जिसका मौजू बचत की अहमियत, जिसका मौजू बचत की अहमियत। सबक में किन चीज़ों की बचत के बारे में कहा गया है? सबक में पानी और बिजली की बचत के बारे में कहा गया है। वाहिद और जमा। अब यहाँ पे वाहिद और जमा के बारे में बहस कीजिए। वाहिद और जमा। वाहिद वो लफ्ज़ होता है जो अकेला होता है, अकेली चीज़ को बताया जाता है। जमा वो लफ्ज़ होता है जो दो या दो से ज़्यादा चीज़ें जो मौजूद रहती हैं, दो या मजमुआ, वाहिद का मजमुआ जो होता है उसको जमा कहते हैं। आदत, अगर एक शख्स को एक चीज़ की आदत हो तो उसे आदत कहा जाता है। आदात, अगर एक ही शख्स को ज़्यादा चीज़ों की, ज़्यादा कामों की आदत जो है उसको आदत कहा जाता है। गढ़ा, गढ़े, मसला, मसाइल, यानी मसला एक हो तो मसला कहा जाता है, अगर ज़्यादा हों, एक से ज़्यादा हों तो उनको मसाइल कहा जाता है। चूल्हा, चूल्हे, सवाल, सवालात, मुअल्लिम, मुअल्लिमीन, ये सब वाहिद और जमा हैं। उसी तरह देखा जाए मुतरादिफ़ात। मुतरादिफ़ात यानी हम मानी हैं, लफ्ज़ और उसके मानी। दोपहर का खाना यानी मिड डे मील्स जिसको ज़ोहराना कहा जाता है, दोपहर का खाना जिसको ज़ोहराना कहा जाता है। कमी यानी खिल्लत, सबब यानी वजह, सबब के मानी वजह, शुरुआत यानी आगाज़, बरखी के मानी बिजली, ये सब मुतरादिफ़ात हैं। ये सब जो हम बोल रहे हैं अहम पॉइंट्स बोल रहे हैं 4th Class में रिलेटेड। इसके बाद आपको सिर्फ फिर किताब पढ़ने की ज़रूरत नहीं होगी, क्योंकि सब अहम पॉइंट्स किताब में जो मौजूद अहम पॉइंट्स हैं सबको डिस्कस करने वाले हैं हम इस क्लास में। अगर आपको इस क्लास अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिए, क्योंकि आपकी हर एक लाइक से हमको सपोर्ट मिलता है। और आपको इस क्लास कैसी लगी कमेंट करके बताइए। तो चलिए, सिफ़त। ऐसे अल्फाज जो इस्म की खूबी या कैफियत को बयान करते हों सिफ़त कहलाते हैं। ऐसे अल्फाज जो इस्म या ज़मीर की खूबी या कैफियत को बयान करते हों सिफ़त कहलाते हैं। मसलन गोल, पुराना, गरम, अच्छी, ज़हीन, उम्दा। इनको कैसे इस्तेमाल किया जाता है? गोल, गोल गुंबद, गोल गुंबद। इसमें देखा जाए जो गुंबद है उसकी खासियत, उसकी कैफियत गोल है, गोल है, इसलिए गोल गुंबद, ये सिफत है गोल। अगर पुराना देखा जाए, पुराना कागज़, कागज़ जो है उसकी कैफियत पुराना, उसकी सिफत जो है वो पुराना, पुराना है, इसलिए पुराना इसमें सिफत में शुमार होगा। उसी तरह गरम, गरम पानी, पानी जो है उसकी खासियत और कैफियत जो है वो गरम है पानी, इसलिए पानी को, गरम को सिफत कहा जाता है। उसी तरह अच्छी, अच्छी लड़की, लड़की अच्छी है जिसकी सिफत अच्छी है, इसलिए उस सिफत को अच्छी कहा जाता है, अच्छी को सिफत कहा जाता है। ज़हीन और उम्दा इसी तरह के हैं जो इस्म या ज़मीर की खूबी या कैफियत को बयान करने वाले अल्फाज को सिफत कहते हैं। समझ गए ना? तो चलिए दूसरा देखते हैं। नेक बनो नेकी फैलाओ, जो अगला सबक है यानी नज़म है, नेक बनो नेकी फैलाओ, जिसका मौजू है अखलाक़ी अक़दार। इसको लिखने वाले शायर अल्ताफ़ हुसैन हाली, मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली। तो यहाँ पे चंद ज़िद अल्फाज दिए गए हैं, लफ्ज़ और उसका ज़िद। झूठ, सच, गंदगी, सफाई, काहिल, मेहनती, बदी, नेकी, बुरा, अच्छा, तंदुरुस्त, अपाहिज, ये सब मुतज़ाद अल्फाज हैं, नोट कर लीजिए। उसी तरह यहाँ पे दूसरा सबक देखा जाए तो पढ़ाई और खेल। अगला सबक है पढ़ाई और खेल, जिसका मौजू है खेल कूद की अहमियत। सबक में लफ्ज़ खेल का कितनी मर्तबा इस्तेमाल किया गया है? सबक में लफ्ज़ खेल का कितनी मर्तबा इस्तेमाल किया गया है? चौदह मर्तबा इस्तेमाल किया गया है। वारिस ने, यानी सबक में मौजूद किरदार का नाम जो है वारिस है, वारिस ने टेलीविज़न पर कौन सा खेल देखा है? टेलीविज़न पर फुटबॉल का खेल देखा था। तो क़वायद के रिलेटेड देखा जाए तो हुर्फ़ रब्त, हुर्फ़ रब्त दो लफ्ज़ों को जोड़ने के लिए जिन हुरूफ़ का इस्तेमाल किया जाता है वो हुरूफ़ वो हुरूफ़ हुरूफ़ रब्त कहलाते हैं। दो लफ्ज़ों को जोड़ने के लिए जिन हुरूफ़ का इस्तेमाल किया जाता है वो हुरूफ़ हुरूफ़ रब्त कहलाते हैं। ऐसा समझो कि एक लफ्ज़ का ताल्लुक़ दूसरे लफ्ज़ से जोड़ने के लिए, एक लफ्ज़ का ताल्लुक़ दूसरे लफ्ज़ से जोड़ने के लिए जिन हुरूफ़ का इस्तेमाल किया जाता है उसको हुरूफ़ रब्त कहते हैं। जैसा कि यहाँ पे दिया गया है, अहमद की किताब, मोहम्मद का घर, मेज़ पर क़लम है, घर से निकला। यहाँ पे अहमद एक लफ्ज़ है, किताब एक लफ्ज़ है, दोनों का जो ताल्लुक़ नहीं है यहाँ पे अहमद एक लफ्ज़ है और किताब दूसरा लफ्ज़ है। इन दोनों को जोड़ने के लिए, किताब का ताल्लुक़ अहमद से जोड़ने के लिए यहाँ पे की का इस्तेमाल किया गया है। अहमद की किताब, अहमद का ताल्लुक़ किताब से जोड़ रहा है। की जो इस्तेमाल हुआ है यहाँ पे हुर्फ, जिसको हुरूफ़ रब्त कहते हैं। उसी तरह यहाँ पे मोहम्मद का घर, मोहम्मद अलग लफ्ज़ है, उसी तरह घर अलग लफ्ज़ है। दोनों का ताल्लुक़ का के ज़रिए जोड़ा जाता है। का के ज़रिए एक लफ्ज़ का ताल्लुक़ दूसरे लफ्ज़ से जोड़ा जाता है, जिसलिए का को हुरूफ़ रब्त कहते हैं। उसी तरह मेज़ पर क़लम है, मेज़ जो एक अलग लफ्ज़ है, उसी तरह क़लम भी एक अलग लफ्ज़ है। दोनों का ताल्लुक़ पर से जोड़ा जाता है, इसलिए पर को हुरूफ़ रब्त कहते हैं। उसी तरह से से को भी इसी तरह दिया गया है। घर एक अलग लफ्ज़ है, उसी तरह निकला जो एक काम है या लफ्ज़ है समझो, घर से निकला, घर निकला, इस तरह इसका ताल्लुक़ जुड़ा नहीं। घर से निकला, अगर से हम लगाया जाए तो घर का ताल्लुक़ निकला से जुड़ा होता है, इसलिए जो हरूफ इस्तेमाल किए गए हैं उन सबको हरूफ रब्त कहते हैं। दो लफ्ज़ों को जोड़ने के लिए इस्तेमाल होने वाले हरूफ को हरूफ रब्त कहते हैं। तो चलिए अगला देखते हैं। शाहिद का ख्वाब। शाहिद का ख्वाब ये जो अगला सबक है जिसका मौजू है तग़ज़िया बख्श ग़िज़ा। आम तौर पर हम जो फलों को नाम पुकारते हैं उन फलों के और एक नाम अलग से भी पुकारा जाता है, अलग नाम भी हैं उनके, जैसा कि जाम जो है, जाम को अमरूद कहते हैं। सीताफल जो फल है उसको शरीफ़ा कहते हैं, कद्दू को लौकी कहते हैं और मटर को बटाना कहते हैं। जैसा कि हम जो पुकार पुकार रहे हैं उनके अलग नाम भी हैं। तो यहाँ पर इस क्लास मुकम्मल हो चुकी है, फ़ोर्थ क्लास की पूरी किताब मुकम्मल हो चुकी है। आपको फिर से किताब पढ़ने का ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि किताब में मौजूद हर एक अहम पॉइंट को यहाँ पे डिस्कस किया गया है। अगर आपको इस क्लास अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कीजिए, कमेंट कीजिए कैसी लगी, और इसी तरह आप हमारे साथ बने रहने के लिए सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। उसी तरह हमारे इस क्लास को शेयर भी कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को, ताकि उनको भी पता चले। और।